को जो इंतज़ार था कि भाई हमारा जो है एग्ज़ाम कब होगा, कौन से दिन होगा और कौन सी टाइमिंग पे होगा। तो प्रीवियस वीडियो में एक चीज़ मिसिंग थी कि जो है फ़ाइल लोड नहीं हो रही थी। तो अब ये फ़ाइल जो है मेरे पास मौजूद है, ये WhatsApp चैनल पे मैं अपने दे देता हूँ, उसके डिस्क्रिप्शन में लिख दे दूँगा। तो ये WhatsApp community में आप लोगों को शेयर कर देता हूँ। आप देख सकते हैं इसमें नज़र आ रहा होगा आपको कि रोल नंबर लिखा हुआ है, डेट है, डे है और टाइम है। तो किस तरीके से चेक करना है रिज़ल्ट को, एक बार इसका भी ओवरव्यू कर लेते हैं। जैसे कि 20 जुलाई के 20 जुलाई है और दिन जो पड़ रहा है ये सैटरडे का है, तो सबसे पहले 9 बजे की टाइमिंग है ये। और कौन कौन से रोल नंबर को आना है आपको दिख दिख रहा होगा। लेफ़्ट साइड पे जो मेरे पास है वो रोल नंबर चल रहे हैं, तो आप देख सकते हैं ये सारे रोल नंबर जो है ये 20 जुलाई के है। इसी तरीके से कंटिन्यू चलेगा, ये सारे स्टूडेंट्स को जाना होगा। ये जितने स्टूडेंट ने इनरोलमेंट कराई थी तो ये तकरीबन सबों के ही नाम है, क्योंकि पहले ही बता दिया गया था कि शॉर्ट ऑफ अटेंडेंस का कोई इतना ज़्यादा वो उसके बेस पे ऐसा नहीं है कि आपको एग्ज़ाम में अलाउ ना करे। शॉर्ट ऑफ अटेंडेंस का कोई इशू नहीं था, तो इसीलिए जो है आप देखेंगे सबके रोल नंबर जो है यहाँ पे मिल जाएंगे। तो इसी तरीके से आप आगे चलेंगे तो ये सारे जो है 20 जुलाई को बुलाया गया है इन सब स्टूडेंट्स को। और इसके बाद अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं ये अब दो बजे का स्लॉट शुरू हो गया है। दो बजे किन किन स्टूडेंट को बुलाया गया है, ये रोल नंबर आप चेक कर सकते हैं अपना रोल नंबर यहाँ पर इस लिस्ट के अंदर कि आपका रोल नंबर कौन सी डेट में है। इसी तरीके से फिर आपको जाएंगे संडे में, तो मैं एक बार मैं संडे में चले जा जाके दिखा देता हूँ। तो संडे में भी आपको ये मिल जाएगा कि संडे को कौन कौन से दिन कौन से स्टूडेंट को बुलाया गया गया है और आपका रोल नंबर क्या है। तो ये सारे सैटरडे के स्टूडेंट थे और अब जो शुरू हो रहा है वो संडे की टाइमिंग शुरू हो रही है, सॉरी सैटरडे की है। अच्छा ये देखिए टाइमिंग जो है थोड़ी सी आगे पीछे यहाँ से थोड़ा शुरू होने शुरू हो गई होगी। यहाँ पे आप देखेंगे कि रोल नंबर आ रहे हैं और टाइमिंग आगे पीछे आ रही है। किसी को तीन बजे बुलाया है, किसी को आठ बजे बुलाया है और किसी को सुबह दस बजे बुलाया हुआ है। तो ख़ास तौर पे अपनी टाइमिंग ज़रूर देख के जाइएगा, ऐसा नहीं है कि आप टाइमिंग वही टाइमिंग समझे कि जो आपका स्लॉट टाइमिंग है इसको वेरीफाई कर लीजिएगा कि आपको किस टाइम पे बुलाया गया है। क्योंकि आप देख सकते हैं तीन बजे कोई ऑफिशियल टाइम क्लास तो होती नहीं थी, दो से पाँच टाइमिंग थी। तो यहाँ पे तीन बजे भी बुलाया गया है और आठ बजे भी है और सुबह दस बजे भी। तो डिफरेंट टाइम्स पे बुलाया गया है डिफरेंट स्टूडेंट को तो आप अपनी टाइमिंग को वेरीफाई कर लीजिएगा। ठीक है तो ये सारे पूरी लिस्ट है काफ़ी बड़ी पचास हज़ार स्टूडेंट की ये पूरी लिस्ट है I think. तो इसमें जो भी आपके स्टूडेंट है, वो अपना स्लॉट चेक कर सकते हैं। तो टेस्ट में क्या क्या आएगा और किस तरीके का होगा, ये हम पहले ही बात कर चुके थे। इसको एक बार दोबारा से मैं बता दूं कि टेस्ट में जो आने वाले हैं वो थे M C Qs based test होगा। तो आपको एम सी क्यूज़ गिवन होंगे और उसका आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। या तो फिर ऐसे भी हो सकता है कि कोडिंग का कोई एम सी क्यूज़ गिवन है और उसमें आपको ऑप्शन ना हो, एम सी क्यूज़ नहीं हो, यानी कि वो एक कुछ ऐसे एम सी क्यूज़ भी आने के एक्सपेक्टेड है, यानी कोड लिखा हुआ है उसके बीच की कोई से डेटा टाइप मिस कर दी और पूछ लिया पूछ लिया जाए अगर आप let is equal to let let से जैसे कि इन्होंने बना लिया स्कूल नेम और स्कूल नेम कॉलन कॉलन के आगे इन्होंने डैश कर दिया और आगे स्कूल नेम लिख दिया A B C high school. तो अब पता है आपको कॉलन के बाद क्योंकि एक डबल कोट के अंदर A B C high school है तो इसकी डेटा टाइप आपसे पूछ ली, what is data type of this. तो डेटा टाइप को पता है स्ट्रिंग, तो इस टाइप के भी आ सकते हैं, ज़रूरी नहीं है सिर्फ हम, लेकिन मेजॉरिटी जो एम सी क्यू से होंगे उसमें चॉइस आपको चॉइस मौजूद होगी, यानी कि ए बी सी डी करके आपको चॉइस एम सी क्यूज़ की मौजूद होगी। तो टॉपिक कौन कौन से आने वाले हैं इसको भी एक बार हम डिस्कस कर लेंगे कि आपको टॉपिक्स के ऊपर भी एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि टॉपिक्स कौन कौन से हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तो सारे ही है जो आपको पढ़ाए गए हैं और सर ज़िया की रेपो में, यानी टाइप स्क्रिप्ट की स्लाइड से जो भी आपको पढ़ाया गया था, जितनी भी चीज़ें आपको पढ़ाई गई थी वो सभी इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ सर ज़िया की रेपो तो सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे काफ़ी सारे एम सी क्यूज़ बनेंगे। और इसी तरीके से जो आप देख रहे हैं ये सारे रोल नंबर चलते ही जा रहे हैं और काफ़ी बड़ी लिस्ट है, ये कोई छोटी मोटी लिस्ट नहीं है। आप देख सकते हैं ये संडे आ गया और, और फिर ये डेट भी चेंज हो गई है। एक मिनट, ये सैटरडे आ गया है और ये वेडनेसडे की भी स्लॉट टाइमिंग आ गई है हमारे पास। वेडनेसडे के कौन कौन से रोल नंबर को जाना है और इसी तरीके से ही कंटिन्यू चल रही है। बहुत बड़ी लिस्ट है ये हमारे पास, पूरी कंटिन्यू ये लिस्ट चल रही है। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ें समझ में आ गई है कि, कि किस तरीके से और क्या क्राइटेरिया है हमारे पास इसका। तो ये डिफरेंट स्लॉट्स भी समझ में आ गए होंगे कि कौन कौन से स्लॉट को किस किस दिन किसको बुलाया हुआ है। ये ट्यूसडे के स्लॉट्स की टाइमिंग है कुछ, इसी तरीके से मंडे की है, ये मंडे की टाइमिंग के स्लॉट्स स्टूडेंट्स हैं और फ्राइडे की ये स्टूडेंट्स हैं। तो ये पूरी पीडीएफ है, इसमें आप सर्च कर लीजिएगा आपका रोल नंबर कहाँ पर है। काफ़ी मुश्किल काम है ये सर्च करना, अभी कोई सर्च बेस पे नहीं दी गई, कोई ऐसा वो पैनल नहीं बनाया कि आप अपना रोल नंबर डालें और आपका पता चल जाए कि आपका इस दिन और इस टाइमिंग पे टेस्ट है। तो आपको ये थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी कि अपना नाम, यानी कि अपना नाम बोल रहा हूँ सॉरी, अपना रोल नंबर यहाँ पे आपको सर्च करके ढूंढना पड़ेगा। अच्छा, टॉपिक की बात कर रहा था, टॉपिक मैं दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं टॉपिक्स जो कि इंक्लूड है एग्जाम में। सबसे पहले तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, और जब भी हम टाइप स्क्रिप्ट पढ़ते हैं या जावा स्क्रिप्ट हो, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो, मोस्टली जो होता है उसमें वेरिएबल्स आता है और डेटा टाइप्स आता है, variables and its data types. इसके बाद कॉन्स एंड लेट और उसके डिफरेंस और उसकी जो बेसिक चीज़ें हैं, कॉन्स एंड लेट्स की जो हमने चीज़ें देखी थी, unknown and any modules and inquirer, objected objects हैं, ऑब्जेक्ट्स के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं। ये विद नेस्ट नेस्टेड ऑब्जेक्ट्स तक आपने देखा होगा स्लाइड में मौजूद है। के और उसके बाद एरेस है, और एरेस के मेथड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आपको जहन में होनी चाहिए। ख़ास तौर पे बेसिक मेथड्स तो आपको आने चाहिए, वैसे मेथड्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो स्लाइड्स के अंदर मौजूद थी वो तो कम से कम आना चाहिए। Push, pop, shift, unshift, slice और स्प्लाइस। टीचर मैंने भी आपको यही पढ़ाए होंगे। ऑपरेटर्स बहुत सारे थे, वो सारे ऑपरेटर जो स्लाइड्स के अंदर मौजूद थे वो सारे शामिल हैं। और ऑपरेटर्स थोड़ा सा आप लोगों को अगर मैथ्स कमज़ोर है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होने वाली है ऑपरेटर्स के अंदर, तो उसकी प्रैक्टिस अच्छे से करिएगा बराए मेहरबानी, क्योंकि थोड़ा बहुत ऑपरेटर्स में जो है ना मैथ्स का कॉन्सेप्ट ज़्यादा है, क्योंकि कंपैरिजन वगैरह ज़्यादा है उसके अंदर, तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी जिनके मैथ मैथ्स के अंदर जो कमज़ोर है। कंडीशंस है, और उसके बाद यूनियन, रिट्रार, इंटरसेक्शन, और सबसे बड़ा और सबसे सबसे मुझे तो नहीं कह सकते, सबसे बड़ा और सबसे interesting topic function, arrow function, और फिर रिटर्न डिफ़ॉल्ट वगैरह पैरामीटर, और बहुत सारी जो चीज़ें थी स्लाइड्स के अंदर सारी चीज़ें फंक्शंस की मौजूद हैं। टाइप अलाइस, एनम्स, टपल्स, और फिर ये तो रेस्ट पैरामीटर वगैरह तो सब वही है ऑलरेडी। होस्टिंग हो गई, local, global variables, loops, explicit casting, function overloading, rest parameter wide narrowing, type of null structure और इंटरफेस। तो ये सारे टॉपिक इंक्लूड है और I think इसमें सारी चीज़ें मैंने ऐड कर दी है। ये अगर कोई एक आध ये स्टूडेंट्स ने मुझे मेरे साथ शेयर किए थे टॉपिक्स कौन कौन से हैं, अपना नाम तो नहीं बताया था स्टूडेंट स्टूडेंट ने, तो ये सारे टॉपिक मैंने वेरीफाई करे, हाँ ये सारे स्लाइड्स में हैं। और उसके अलावा अगर कोई टॉपिक्स अगर आपको लगता है कि मैंने नहीं बताया तो वो कमेंट्स में ज़रूर बता दीजिएगा, फिर मैं उसके वेरीफाई कर दूंगा कि है या नहीं, क्योंकि हो सकता है कुछ टॉपिक्स मुझे लग रहा है कि इसमें से शायद मिसिंग हो। वैसे मैंने चेक तो किया था, मुझे कोई मिसिंग इसमें दिखा नहीं, अगर आपको लगता है वो कोई टॉपिक्स उसका जो मेन टॉपिक है, सब टॉपिक की बात नहीं कर रहे, क्योंकि फंक्शन है, फंक्शन के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती है, सब टॉपिक की बात नहीं कर रहे, मेन टॉपिक की बात कर रहे हैं। तो मेन टॉपिक अगर कोई इसमें मिसिंग है, हाँ एक बात बता दें, ये कंफर्म है, बहुत से स्टूडेंट ने पूछा था कि भाई ये स्लाइड थ्री नहीं आई और डायरेक्ट स्लाइड फोर दे दिए, और वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम काफ़ी मुश्किल चीज़ है, एक बार आ जाए ना तो इसके काम बहुत है। अगर आप देखेंगे ना फाइवर अपवर्क पे काफ़ी काफ़ी डॉलर्स के काम मिल जाते हैं इसके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम के, अगर आपको ये बनाना आई है एक बार तो बहुत ज़बरदस्त और काफ़ी अच्छी चीज़ है, आप इससे फ्रीलांसिंग भी कर सकते हैं। ये जो है एग्ज़ाम में इंक्लूड नहीं है, ये कंफर्म है, ठीक है, ये बात बिल्कुल कंफर्म है कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम जो है वो एग्ज़ाम का पार्ट नहीं है। अब हम देख लेते हैं, तो ये सारे टॉपिक एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और तो ये पीडीएफ स्लाइड मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा, देखता हूँ मैं WhatsApp चैनल पे अपलोड हो रही है codewithspeed dot com पे। अभी लैपटॉप का मेरे पास एसेस नहीं है, जब भी मोबाइल से वीडियो बना रहा हूँ तो वरना मैं ये code with speed dot com पे देखिए आप लोग डाउनलोड कर लेते हैं, या फिर मैं WhatsApp की कम्युनिटी में अपने दे देता हूँ, लेकिन जो न्यू ज्वाइन करेंगे उनको नहीं मिलेगा, तो उनके लिए मैं आप फिर मेरे नंबर से ले लीजिएगा, ये कर सकता हूँ। तो ये थी अब तक की अपडेट। और प्रैक्टिस के लिए एक और बात बता, आपको जो प्रैक्टिस करनी है ना उसमें बस इस बात का ख्याल ज़रूर रखना है कि जब आप ये अटैम्प्ट करेंगे ना ये क्वेश्चंस एमसीक्यूज़ के, तो इसको पढ़ेगा बहुत सारे, क्योंकि कुछ एमसीक्यूज़ इसमें एग्ज़ाम में सिर्फ थोड़े इतने आसान नहीं दे रहे, तो डिफ़िकल्ट लेवल है थोड़ा, तो उसमें चीज़ें जो है ना बहुत बारीक सी चीज़ें और उसको पढ़ने लाज़मी है दो से तीन मरतबा। डायरेक्ट एक मरतबा पढ़ के उसको क्लिक नहीं करेगा। हाँ टाइम कम है, मतलब I think एक मिनट पर के लिए एक एम सी क्यूज़ है, कोडिंग में थोड़ा सा कुछ एम सी क्यूज़ से ज़्यादा टाइम ले जाते हैं, तो ये इस बात का ख्याल रखिएगा, दो से तीन मरतबा पढ़ लीजिएगा पहले, फिर इसके बाद जाके आंसर को अटैम्प्ट करिएगा। डायरेक्ट सिंग एक बार पढ़ के अगर आप करते तो गलती कर सकते हैं। चीज़ें का कॉन्सेप्ट समझिएगा कि कोड क्या क्या रहा है, जो क्वेश्चन है वो बोल क्या रहा है, उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इसी तरीके से प्लेलिस्ट मैंने बना दी गई है, चीज़ें जो है जो भी है वो ये test practice M C Qs TypeScript के नाम से इसमें तीन लेक्चर अपलोड कर दिए, ऐड कर दिए, चौथा भी ऐड कर दूंगा, चौथा वो मैंने अपलोड कर दिया है I think वो अनलिस्टेड गया, अभी मैंने पब्लिश नहीं किया वो, तो वो भी देख लीजिएगा आप, बराए मेहरबानी। तो ये थी अब तक की मोस्ट इम्पॉर्टेंट अपडेट जो कि आप सबको इंतज़ार था इस बात का। तो अब स्टार्ट कर दीजिए, अब तो कंफर्म हो गया कि भाई एग्ज़ाम तो होना ही होना है। और बैच, बैच टू बोल रहा हूँ, सॉरी, बैच वन में आगे वही जाएगा जो एग्ज़ाम में पास होगा, जो क्रॉस करेगा, एग्ज़ाम पास करेगा, तो इसके बाद वो शिफ्ट यानी प्रमोट होंगे क्वार्टर टू के लिए। जो एग्ज़ाम और एग्ज़ाम देना लाजमी है, ऐसा नहीं है कि एक्सक्यूज़ किए जाए कि हमारा एग्ज़ाम रह गया, तो एग्ज़ाम देना लाजमी है सबके लिए जो कि इस कोर्स के अंदर आगे भी मज़ीद पढ़ना चाहते हैं। तो कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है कि एग्ज़ाम दिए एग्ज़ाम ना दे। अगर आपने क्लासें छोड़ दिए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन एग्ज़ाम जो है वो हर सूरत आपको देना होगा। तो वीडियो के एंड करते हैं तो इसी के साथ, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिएगा। सिक्स पॉइंट नाइन एट के हो गए, सेवन के तक तो पहुँचा ही दे। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ सेवन के तो इस वीडियो पे हो जाना चाहिए, या सेवन के क्रॉस क्रॉस ही हो जाना चाहिए। तो अल्लाह हाफिज़।